बीडियानी एक लोकप्रिये फूट जो मोल रूप से इंडिया से उत्पन हुआ था अब दुनिया भाड में फेमास हो गया है इंडिया में एक प्लेट चिकेन बीडियानी देश से तोसुरूपिये के बीच आसानी से मिल जाती है लेकिन दोस्तों के आप जानते हैं कि फोरेन कांट्रीज में आइमीन विदेशों में एक प्लेट बीडियानी की कीमत कितनी है जानने के बाद आज से खूती बीडियानी बनाना शुरू कर देंगे और शारुक खान अपने बेटे आरियान को हर माहीने पोकेट मानी के तोर पर कितने बैसे देते हैं जानकर आमबानी भी हैरन रहे जाएंगे दोस्तों ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है इसलिए इसे पूरा देखे मैं ये वीडियो स्पेशाली बिरियानी लावर्स के लिए बना रहा हूँ सो लेट्स गेट स्टर्टेट दोस्तों अगर आपसे ये कुछा जाए कि एक किलोग्रम लोहा भारी होता है या एक किलोग्रम कोटोन तो आप में से 90% लोगों का एंसर होगा लोहा लोहा और कोटोन इन दोनों का वेट सेम होगा क्यूकि इन दोनों का वाजन एक किलो है बट आगार में कहूं कि एक किलो कोटोन एक किलो लोहे से ज्यादा भारी होगी लेकिन कैसे जी हाँ दोस्तो अगर उस एक किलो रुई को पानी में भीगो दिया जाए तो उस रुई का वजन एक किलो लोहे से भी ज़ादा होगा बात तो सही है नमबा टू बॉलिउट स्टार शारुप खान एक पिता के तोर पर अपने बच्चों के लिए किसी भी तराई की कंजूसी नहीं करते हैं शारुप खान ने अपने बच्चों की हर्खोआईश उनके मांगने से पहले ही पूरी कर देते हैं उनके भाड़े भेटे आरियान ने कैलिफोर्निया उनिवासिटी से मोडेलिंग और फैसान डिजाइनिंग में ग्याजुएशन किया है इस बॉलिउट कीट ने कभी खुशी कभी गाम और कभी अलवीदा ना कहना मुवी में बच्चे का रोल निभाया था दोस्त एक रिपोर्ट के मुटबिक आरियान का रोजाना का खर्च करीब 10 लाक से भी ज्यादा है आपको बता दे कि शारुखान के बारे बेटे आरियान की फिलाल कोई खास कामाई नहीं है अब तक उनके शारे शोक उनके पीता शारुखान ही पुड़े कर रहे हैं दोस्तों आपको जनकार हैरानी होगी कि किण खान अपने बारे बेटे आरियान को हर माई ने करीब 10-15 करोर रुपे पॉकेट मानी के तौर पर देते हैं और पुरे माई ने मुझे पॉकेट मानी के तौर पर 100 रुपिये भी नहीं मिलते थे आपको बच्पन में बॉकेट मानी के रूप में कितने पैसे मिलते थे कॉमेट करके बाता है बीडियानी नाम सुनते ही जिब में पानी आ जाता है ऐसा कोई फेक्टी शायत नहीं मिलेगा जिसे बीडियानी पसंद ना हो लेकिन दोस्तो क्या आपने काभी सोचा है कि ये पॉपुलाटीस बीडियानी विदेशों में कितने में मिलती है जो आज मैं इस भीडियो में कहने जारा आ हूँ मियामार में एक प्लेट बीडियानी की कीमत भारतिय मुद्रा में 237 रुपिय है मालेसिया में चिकेन बीडियानी की एक प्लेट की कीमत लगभाग 440 रुपिय है दोस्तो थाइलेंड में एक प्लेट बीडियानी खाने के लिए आपको 687 रुपे चुकाने होंगे और इराक में एक प्लेट चिकेन बिर्यानी की कीमत इंडियन करेंसी में 950 रुपिय है वहीं एमेरिका में एक प्लेट बिर्यानी की कीमत 1490 रुपिय है आपके एडिया में चिकेन या माटन बिर्यानी की एक प्लेट की कीमत कितिनी है कॉमेंट में लिखे और अगर आपको ये वीडियो पसंद दाए तो इसे लाइक करे एंट निल्सफेक्ट चैनेल को सब्सक्राइब करे स्टे वेल टाटा